चलिए स्टूडेंट हम लोग Question no. 5 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question no. 5 में क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। देखिए इसमें मैं ए नंबर दिया गया, बी नंबर दिया गया, सी दिया गया, डी दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग किसको सॉल्व करेंगे, ए नंबर को सॉल्व करेंगे। देखिए मैं ए नंबर में क्या दिया गया है, यहाँ पर लिख लेते हैं। ए नंबर में क्या दिया गया है, P of P minus Q, तो लिख लीजिए पी ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, ठीक है, P of P minus Q. और देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, कॉमा लगाया गया है। और हमें आगे क्या कहा है, इनको जोड़ना है, तो हम लोग इसी के साथ जोड़कर ही लिख देते हैं। तो इसमें आप इसको जोड़ दीजिए, ठीक है। तो जोड़ का चिन्ह लगाइए, यहाँ पर लिखिए Q of Q minus R. अब देखिए एवं इसको जोड़ना है तो प्लस का चिन्ह लगाइए, लिखिए are of R minus P, जोड़ना है जोड़िए। अब सबसे पहला काम देखिए, हमें इससे इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको सरल करना पड़ेगा। तो इस P से P of जो P minus Q इसमें मल्टीप्लाई करिए, तो इस P से P में मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई का मतलब गुणा, तो हो जाएगा P square. अब देखिए P को Q से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस पी क्यू हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर Q है, इस Q को Q से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा Q square, plus Q है माइनस R है तो प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, और यहाँ पर हो जाएगा क्यू आर। आगे देखिए ये जो आर है, आर को आर से मल्टीप्लाई करेंगे आर स्क्वायर, यहाँ पर प्लस आर है, यहाँ पर माइनस पी है, तो प्लस माइनस का मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा माइनस, आर को पी से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा आर पी। अब बच्चों देखिए, और क्या कहीं पे कट रहा है कुछ, तो हमको दिख रहा है कि नहीं कट रहा है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा सॉल्यूशन हो जाएगा। तो लिखिए पी स्क्वायर प्लस में इस तरीके से लिख दीजिए क्यू स्क्वायर और प्लस में आप लिख दीजिए R square minus P Q minus Q R minus R P, ठीक है। ये भी हमारा सॉल्यूशन हो सकता है, हमने इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख दिया। तो स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो हमसे जोड़ने के लिए कहा गया था, हमने इसको जोड़ा, जोड़ने के बाद हमको, हमने इसको सरल कर लिया, सरल करने के बाद हमारे पास यही आ गया। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये जो हमारा ए नंबर है हमने इसको सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग बी नंबर पर चलते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग अब इस बी नंबर को देखिए, इस बी नंबर में क्या कहा जा रहा है, इसमें भी हमको जोड़ना ही है, ठीक है, को जोड़िए। तो चलिए हम लोग जोड़ चिन्ह के साथ लिखते हैं two x of Z minus X minus Y में जोड़ना है two Y of Z minus Y minus X को। तो इसमें करना क्या है, इस टू एक्स से आप इसमें मल्टीप्लाई कर दिए, टू एक्स को अंदर भेजिए, तो अंदर भेज देते हैं, टू एक्स को जेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स जेड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस टू एक्स, जब माइनस टू माइनस एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। टू एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पर प्लस है माइनस है तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा टू एक्स वाई, ठीक है। टू एक्स से वाई में मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स वाई। आगे देखिए यहाँ पर टू वाई है, इस टू वाई को जेड से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा टू वाई जेड। यहाँ पर प्लस है माइनस है तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, टू वाई को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू वाई स्क्वायर। आगे देखिए यहाँ पर प्लस टू वाई है, यहाँ पे माइनस है तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पे हमारे पास देखिए टू वाई एक्स क्रम से लिख देते हैं हो जाएगा टू एक्स वाई, ठीक है। अब स्टूडेंट आप लोग इसको हल करिए। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर टू एक्स जेड है, कहीं पे टू एक्स जेड दिख रहा नहीं दिख रहा। यहाँ पर देखिए माइनस टू एक्स वाई है, यहाँ पर भी माइनस टू एक्स वाई है, तो इसको हम लिख सकते हैं, चलिए थोड़ा सा लिख दीजिए इसको two x z minus two x square, और यहाँ पर लिख दीजिए माइनस टू वाई स्क्वायर, यहाँ पर लिखिए प्लस टू वाई जेड, और यहाँ से minus two x y minus two x y, तो क्या हो जाएगा student minus four x y, ठीक है, माइनस फोर एक्स वाई, और इसको आप लोग कुछ इस तरीके से लिख दीजिए फोर टू एक्स जेड, और a plus two x z है, और प्लस में हमारा क्या है टू वाई जेड है, प्लस में टू वाई जेड है, two x z two y z, और क्या है minus four x y, minus four x y minus two x square है और माइनस टू वाई स्क्वायर, इस तरीके से। तो स्टूडेंट इसको आप लोग स्क्वायर वाले टर्म को आगे कर दीजिए या फिर ऐसे ही रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कर देते हैं। लिख दीजिए two x square minus two y square, और यहाँ पे लिख दीजिए प्लस टू एक्स जेड, चिन्ह के साथ आप इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है, y z minus four x y. तो यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। ए भी हमारा आंसर हो सकता है और ए भी हमारा आंसर हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हमने इसको सेट किया है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो हमारा बी नंबर है, हमने इस बी नंबर को हल कर लिया है। चलिए हम लोग सी नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सी नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट अब आप लोग इस सी नंबर पर ध्यान दीजिए, इसमें हमें क्या करना है, घटाना है। तो चलिए अब हम लोग घटाते हैं। तो लिख दीजिए सॉल्यूशन किसका, सी नंबर का। क्या दिया गया, four L, four L ten N minus three M plus क्या दिया गया, टू एल।
प्लस क्या दिया गया? टू एल, तो यहाँ पर लिखे टू और यहाँ पर लिखे एल, ब्रैकेट कर दीजिए बंद। इसमें से घटाना है, किसको घटाना है? थ्री एल ऑफ क्या है? एल माइनस फोर एम और यहाँ पर क्या है? फाइव एन, ब्रैकेट कर दीजिए बंद। इसको अब हल करिए, चार एल को मल्टीप्लाई करेंगे दस से तो चार दाम क्या हो जाएगा? चालीस और यहाँ पर आ जाएगा एल एन। अब इस चार एल को मल्टीप्लाई करिए थ्री एम में तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, चार तिया क्या हो जाएगा? बारह, और यहाँ से एल यहाँ से एम, तो बारह एल एम। यहाँ पर देखिए इस चार एल से मल्टी, इस चार एल को मल्टीप्लाई करेंगे टू एल से तो प्लस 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 ही रहेगा और चार दूनी क्या हो जाएगा? आठ, और यहाँ से एल यहाँ से एल तो एल स्क्वायर हो गया। अब माइनस देखिए, इस माइनस थ्री एल को एल से मल्टीप्लाई, देखिए चिन्ह के साथ मल्टीप्लाई करना है आपको, माइनस थ्री एल को एल से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस थ्री एल को एल से मल्टीप्लाई करेंगे तो एल स्क्वायर। अब इसी माइनस थ्री एल से आपको माइनस फोर एम में मल्टीप्लाई करना है, चिन्ह का विशेष ध्यान रखना है बच्चों। माइनस थ्री एल से इस फोर एम में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, और इस थ्री एल से मल्टीप्लाई करेंगे फोर में तो तीन चौके बारह एल एम। आगे देखिए minus three L plus five N, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा? माइनस, और तीन को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह, यहाँ से एल यहाँ से एल एन, तो लिख दीजिए एल एन। अब देखिए यहाँ पर चालीस एल एन है और यहाँ पर माइनस पंद्रह एल एन है, ठीक है, तो हम लोग इसमें से इसको घटा देते। देखिए एल एन है ए भी, एल एन ए भी है, तो चालीस एल एन में से पंद्रह एल एन घटाएंगे तो कितना एल एन बचेगा? पच्चीस एल एन। अब ये आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर माइनस बारह एल एम है और यहाँ पर प्लस बारह एल एम है, तो प्लस बारह एल एम में से माइनस बारह एल एम करेंगे तो कट जाएगा, जीरो आ जाएगा। यहाँ पर देखिए eight L square minus three L square, आठ एल स्क्वायर में से तीन एल स्क्वायर घटा देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? फाइव एल स्क्वायर। तो स्टूडेंट हमारे पास क्या आ गया है? हमारे पास आ गया है फाइव एल स्क्वायर। यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या आ गया है, देखिए एट एल स्क्वायर है माइनस थ्री एल है ना, तो प्लस फाइव एल स्क्वायर, तो इसको आप लिख दीजिए फाइव एल स्क्वायर प्लस में ट्वेंटी फाइव एल एन। तो स्टूडेंट इसको हमसे सॉल्व करने के लिए कहा गया था, घटाने के लिए, और ये जो तीन नंबर इस सी नंबर था हमने इसको हल कर लिया है। तो चलिए स्टूडेंट अब लोग इस डी नंबर पर चलते हैं और इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए डी नंबर में क्या कहा जा रहा है, इसमें भी हमें घटाना ही है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग डी नंबर को हल करते हैं। घटाना है तो घटा दीजिए, लिखिए four C minus A plus B और प्लस में क्या है, सी है, में से घटाना है इसको तो घटाइए, लिखिए minus three times of A of A plus B plus C minus two B. अब स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान देना है आपको, देखिए हमें घटाना है, इतने में से घटाना है तो यहाँ पर आपको एक ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, ठीक है, minus two B A minus B plus में सी। इस बात का आपको ध्यान रखना है, हमें इतना दिया है, इतने में से इतने पूरे को घटाना है तो माइनस चिन्ह इन सब के बाहर लगेगा। चलिए सॉल्व करते हैं। इस फोर सी से आप इस माइनस ए को मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा, माइनस फोर ए सी, ठीक है, ए सी। अब इस चार सी से बी में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस फोर बी सी। अब इस चार सी से सी में मल्टीप्लाई करेंगे, हो जाएगा चार सी स्क्वायर। चलिए ऐसे ब्रैकेट रहने दीजिए। अभी इस थ्री ए से इस ए में मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा, थ्री ए स्क्वायर, और इस थ्री ए से बी में मल्टीप्लाई करिए तो हो जाएगा थ्री ए बी। ये जो थ्री ए है इससे सी में मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा थ्री ए सी। चिन्ह कैसे यूज कर रहे हैं आपको पता ही होगा, प्लस प्लस, तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, थ्री ए इसका चिन्ह प्लस है तो प्लस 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 ही होगा, ठीक है, तो चिन्ह का इस्तेमाल आपको पता ही होगा। चलिए ये जो टू बी है इसको ए से मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस टू बी को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू ए बी। अब इस माइनस टू बी को इस माइनस बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, और टू बी को बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू बी स्क्वायर। यहाँ पर माइनस टू बी है और यहाँ पर प्लस सी है तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, और टू बी को सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू बी सी। अब देखिए स्टूडेंट हमने इसको हल कर लिया है, चलिए आगे देखते हैं। Minus four A C plus four B C plus four C square. अब देखिए ए माइनस हमारा अंदर जाएगा ना स्टूडेंट, माइनस अंदर जाएगा तो चिन्ह बदल जाएंगे। देखिए अब यहाँ पर A plus three A square क्या हो जाएगा, minus three A square. A minus अंदर जाएगा तो प्लस थ्री ए बी क्या हो जाएगा, माइनस थ्री ए बी। जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। ए हो जाएगा माइनस थ्री ए सी और ए हो जाएगा प्लस टू ए बी। देखिए माइनस अंदर जाने का मतलब माइनस से मल्टीप्लाई हो जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे टू ए बी हो गया, अब यहाँ पर माइनस टू बी स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर प्लस टू बी सी हो जाएगा। अब आप इसको हल कर लीजिए, देखिए क्या आंसर आएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, हमारे पास माइनस फोर ए सी है, कहीं पर माइनस फोर ए सी है, देखिए यहाँ पर माइनस फोर ए सी है और यहाँ पर देखिए थ्री ए सी है, और यहाँ से देखिए minus four A C minus three A C minus seven A C हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा माइनस सेवन ए सी। और आगे देखिए यहाँ पर फोर बी सी है और कहीं पर बी सी है, देखिए यहाँ पर टू बी सी है, ठीक है, यहाँ पर फोर बी सी और यहाँ पर हमें बी सी दिख रहा है टू बी सी, तो चार दो कितना हो जाएगा छः बी सी। आगे देखिए यहाँ पर सी स्क्वायर और कहीं पर दिख रहा है, देखिए कहीं पर फोर सी स्क्वायर दिख रहा है, कहीं पर सी स्क्वायर दिख रहा नहीं दिख रहा, तो यहाँ पर लिख दीजिए फोर सी स्क्वायर, यहाँ पर माइनस थ्री ए स्क्वायर है तो लिख दीजिए माइनस थ्री ए स्क्वायर, और यहाँ पर माइनस टू बी स्क्वायर है तो आप इसको भी लिख दीजिए माइनस टू बी स्क्वायर। तो हमारे पास देखिए क्या बचा है, ए सी वाला भी हमने कर लिया है, बी सी वाला भी कर लिया है, अभी हमारे पास ए ए बी वाला बच रहा है, ठीक है, माइनस थ्री ए बी यहाँ पर है, यहाँ पर प्लस टू ए बी है, तो minus three A B plus two A B, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस ए बी। तो इसको हम लोग थोड़ा सा व्यवस्थित कर लेते हैं और हमारा सॉल्यूशन मिल जाएगा। पहले ए स्क्वायर को रखिए माइनस थ्री ए स्क्वायर, यहाँ पर बी वाले को रखिए माइनस टू बी स्क्वायर, अब आप सी स्क्वायर को रखिए plus four C square minus A B, ठीक है, साइक्लिक क्रम, और प्लस क्या हो जाएगा सिक्स बी सी और उसके बाद A C minus seven A C. तो स्टूडेंट ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो Question नंबर फाइव था, हमने Question नंबर फाइव को सॉल्व किया। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बच्चों आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.